Hello students, welcome to MENIIT. JEE Main 2025 के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन बच्चों आप लोग के लिए आ चुका है। ये नोटिफिकेशन आने के बाद जो है बहुत सारे लोगों के अंदर ये कंफ्यूजन था कि ये क्या असली नोटिफिकेशन है, ओरिजिनल है या फिर कहीं फेक न्यूज तो नहीं फैला दी गई है। ठीक है, हमेशा जब भी कोई ऐसा नोटिफिकेशन आता है लोग बाग एक ही चीज पूछते हैं कि इसका ऑफिशियल लिंक कहां पर है। ठीक है, तो देखिए बच्चों, इसका जो ऑफिशियल लिंक है nta.ac.in पे आपको मिल जाएगा। तो जी हाँ, ये एक लेजिटिमेट और एक बिल्कुल करेक्ट इंफॉर्मेशन जो है NTA के तरफ से आई है। अब देखो, इस इंफॉर्मेशन को बताने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि यहां पर हुआ क्या है। प्री कोविड जो पैटर्न हुआ करता था, NTA कह रहा है कि वापस से उसी पैटर्न पे हम लोग जा रहे हैं। तो जो भी बच्चा ये वीडियो देख रहा है, चाहे JEE का एस्पिरेंट हो चाहे NEET का एस्पिरेंट हो, NEET के लिए कोई ऑफिशियल न्यूज नहीं है, बट you can expect कि अगर NTA ही दोनों Examination कंडक्ट करा रहा है तो there is a major chance कि ये जो ऑप्शनल क्वेश्चन वाला पैटर्न होता था कि यार इनमें से जो है 15 में से हम 10 कर लेंगे या 10 में से 5 क्वेश्चंस कर लेंगे, वो अब खत्म होने वाला है। तो देखिए, इस नोटिफिकेशन को हम पढ़ लेते हैं, देखते हैं कि नोटिफिकेशन के अंदर क्या कहा गया है। 17 अक्टूबर 2024 का ये नोटिफिकेशन है, बट लोगों के जो है नोटिस के अंदर ये वाला नोटिस 18 तारीख को आया। ठीक है, तो जनरली कल जो है सोशल मीडिया के अंदर जो है ये नोटिस फ्लोट हो रहा था। तो इस नोटिस के अंदर पढ़ते हैं, देखिए कहा क्या गया है। Department of Higher Education, Ministry of Education, Government of India has entrusted the responsibility of conducting the JEE Main examination to NTA in the year 2019. For the conduct of JEE Main examination, the registration process for the online application form will be starting in due course of time. मतलब बहुत ही जल्दी बच्चों आपका रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होने वाला है। तो ये जो बेसिक बेसिक चीजें होती हैं जहां हमें हमारा आधार कार्ड अरेंज करके रखना होता है, आधार कार्ड के अलावा जो है जो बेसिक डॉक्यूमेंट्स होते हैं कि टेंथ की मार्कशीट हो गई, ये सारी चीजें बच्चों तैयार रखना, ठीक है, क्योंकि जब एंड टाइम पे आप भागोगे उससे अच्छा सारी चीजें हम तैयारी करके पहले से रखें, ठीक है। During the onset of COVID-19 pandemic, the NTA had implemented an option in section B of each subject in JEE Main examination, allowing candidate to attempt 5 questions out of the total 10 questions. तो 10 में से आपको 5 की बच्चों चॉइस मिलती थी। This modification was introduced as a temporary measure to accommodate the challenge posed during the pandemic and has been in practice till year 2024. तो till year 2024 से 19 से लेके 24 तक ये जो क्राइटेरिया था आप लोग के लिए दिया गया था, 10 में से कोई भी 5 क्वेश्चन कर लो, इससे क्या इंपैक्ट होने वाला है उसकी भी बात हम जरूर करेंगे यहाँ पे।
UN World Health Organization WHO ने बोला है कि भाई कोविड जो है अब एक जो है पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी नहीं रहा है। मई 2023 में उन्होंने ये चीज डिक्लेयर कर दी थी। And it has been decided to discontinue the optional section of the questions. ठीक है, तो optional selection of the questions को डिसकंटिन्यू किया है। Examination structure would return to its original format. अब देखो जैसे ये बात आई बच्चों में बहुत जबरदस्त कंफ्यूजन हो, कंफ्यूजन ये हो गया कि क्या सर जो पाँच क्वेश्चन आएँगे उनमें नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी। बच्चों पहले भी नेगेटिव मार्किंग होती थी, तो आपका ओवरऑल पूरा पेपर जो है हर एक क्वेश्चन के अंदर नेगेटिव मार्किंग है। बिल्कुल क्राइटेरिया सिंपल है, 25 क्वेश्चन फिजिक्स के होंगे, सही करने पे प्लस फोर मार्क्स, इनकरेक्ट करने पे माइनस वन मार्क्स, तो सारे सही करते हो तो ट्वेंटी फाइव इंटू फोर आपके हंड्रेड मार्क्स हो जाते हैं। सिमिलरली केमिस्ट्री में भी यही रहेगा, मैथमेटिक्स के अंदर भी बच्चों यही रहेगा। Then इसके बाद उन्होंने बोला दैट आगे without any options for selection in JEE Main 2025 for paper one and paper two. तो बच्चों दो पेपर होते हैं, आई होप आपको पता होगा, बी आर्क जो बच्चे आर्किटेक्चर में इंटरेस्टेड होते हैं वो इस पेपर को जरूर लिख सकते हैं। With reference to the modif-, modification mentioned above, the detailed pattern of examination will be available in information bulletin. तो हमेशा JEE Main की वेबसाइट पे कंप्लीट इंफॉर्मेशन बुलेटिन आती है जिसके अंदर हर एक छोटा-छोटा पॉइंट जो है उन्होंने आप लोग को बता रखा होता है। तो अगर आपको ये टेंशन है भी सही अभी कि सर ये कहा तो नहीं है इस नोटिफिकेशन के अंदर कि प्लस फोर माइनस वन है, हम आपको बता रहे हैं based on our prior experience. And मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज ये भी बता देता हूं, जब हमने meniit के अंदर बच्चों के पेपर्स करना स्टार्ट किया, कंडक्ट करना, चाहे बच्चा इलेवेंथ का था, ट्वेल्थ का था, ट्वेल्थ पास का था, जो JEE Main का पैटर्न जो हम यहां पर बना रहे थे, हमने साल के स्टार्टिंग से ही बच्चों के लिए सिर्फ 25 क्वेश्चंस ही रखे थे। अब आप में से बहुत सारे ऐसे सोच सकते हैं कि सर क्या आपने जो है ये फ्यूचर का होराइजन जो था ये पहले कैसे देख लिया। ठीक है, ये तो मजाक की बात है, बट रियलिटी ये है कि हमारा जो थिंक टैंक था हमने सोचा एंड इस चीज को जो है विचार विमर्श करने के बाद हम इस कंक्लूजन पे आए कि हो सकता है पैंडेमिक खत्म हो रहा है तो why not NTA can go back to the previous pattern. इसीलिए हमने जो है इंस्टीट्यूट के अंदर भी पूरे साल JEE Main pattern के जो पेपर थे उनमें 25 क्वेश्चंस ही रखे थे, 20 जो है सिंगल करेक्ट चॉइस एंड 5 जैसा ये कह रहे हैं कि अब ऑप्शन खत्म हो गया है। ठीक है बच्चों, इसके अलावा एक और दूसरा नोटिस भी इन्होंने यहां पर रिलीज किया जिसमें इन्होंने सेम चीज बताई है कि बहुत जल्दी रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएगा। तो देयर इज नो मीनिंग, इसको अगर सेपरेटली नहीं पढ़ोगे तो भी आप बात समझ में आ जाएगी आपको। अब देखिए एक बहुत इंपॉर्टेंट एनालिसिस, इससे इंपैक्ट क्या पड़ने वाला है। ठीक है, तो इंपैक्ट की थोड़ी सी बातचीत कर लेते हैं। हर बच्चे के मन में ये होता है कि इंपैक्ट क्या रहेगा सर इसका। फर्स्ट थिंग कट ऑफ। ठीक है, तो आप लोग जो है कट ऑफ के बारे में जरूर जानना चाहते होंगे।
अब आपको पता है कि आपके पास जो तीन सब्जेक्ट हैं, first of all physics, chemistry and maths. Physics and chemistry में हमने पास्ट के अंदर देखा कि बच्चों के जो हैं बहुत अच्छे स्कोर आ रहे थे, मतलब 70-80 मार्क्स लाना जो था बहुत नॉर्मल सा सिनेरियो था बच्चों के लिए। और 70-80 मार्क्स लाने के बाद भी वो देखते थे कि उनकी जो परसेंटाइल थी 95, 92, 94 या 90 तक ही पहुंच पाती थी। तो बहुत सारे बच्चे बहुत अच्छा स्कोर कर रहे थे फिजिक्स केमिस्ट्री में इन दी पास्ट। अब देखो यहाँ इंपैक्ट जो है फिजिक्स केमिस्ट्री पे एक अच्छे अमाउंट का पड़ने वाला है। रीजन, अब आपके पास जो है वो सिलेक्शन का क्राइटेरिया नहीं रहेगा। मैं मैथ्स की बात भी करूंगा अलग से, बट फिजिक्स केमिस्ट्री में क्या होने वाला है, इन दोनों के लिए जो हमारा प्रिलिमिनरी एनालिसिस है वो ये है दैट मार्क्स वर्सेस परसेंटाइल ये डिप करने वाली है। डिप, सर डिप करने का क्या मतलब है? अगर आपके पहले 70 मार्क्स पे 92 परसेंटाइल बनते थे तो अब आपके 70 मार्क्स पे ही थोड़े ज्यादा परसेंटाइल बन जाया करेंगे। इसका मतलब है कहीं ना कहीं फिजिक्स केमिस्ट्री के लिए टफनेस इंक्रीज होने वाली, not in terms of paper, मैं बोल रहा हूं आपको परसेंटाइल टर्म्स में, जहां 70-80 मार्क्स पे आपकी ज्यादा मतलब 90-92 परसेंटाइल तक ही पहुंच पाते थे, अब और अच्छे परसेंटाइल तक आप पहुंच जाओगे। तो बेसिकली क्या हुआ, परसेंटाइल सेम लाने के लिए मार्क्स आपके डिप कर गए। ठीक है, ये डिप का रीजन मैंने आपको बता दिया, बच्चे के पास सिलेक्शन खत्म हो चुका है। मैथ्स के अंदर बच्चों देखा गया था कि बच्चों के जो है उतने ज्यादा मार्क्स नहीं आ रहे थे। ठीक है, रफली अगर देखा जाए तो 30 मार्क्स के ऊपर भी 90 परसेंटाइल इजीली क्रॉस हो जाता था। तो यहां पर बहुत बड़ा इंपैक्ट इसलिए नहीं पड़ने वाला है क्योंकि पिछले 2 से 3 सालों से हम बच्चों से यही सुनता आ रहे हैं कि सर मैथ्स का पेपर थोड़ा लेंदी आ रहा है, लेंदी आ रहा है। तो जब पेपर लेंदी था तो बच्चा 25 क्वेश्चंस पूरे कर नहीं पाता था। तो अभी भी वही सिनेरियो रहने वाला है, चाहे हम ऑप्शन दें या ना दें, वो बच्चा सारे क्वेश्चंस कर नहीं पाएगा। मैं सिर्फ टॉप बच्चों की बात नहीं कर रहा हूं, मैं सिर्फ जनरल यहां पर जितने ज्यादातर मेजोरिटी ऑफ द बच्चे पेपर दे रहे हैं उनकी बात कर रहा हूं। सो आर एनालिसिस इज कि यहां पर जो है at low marks better percentile ये होगा आपका यहां पर, एंड यहां पर नो इंपैक्ट, कोई बहुत बड़ा इंपैक्ट नहीं पड़ने वाला है। हाँ, एक नंबर कम हो जाने से या दो नंबर कम हो जाने से सेम परसेंटाइल आती है तो उसे बहुत बड़ा इंपैक्ट नहीं कहते हैं। हाँ, यहां ड्रास्टिकली हो जाएगा आपका इंपैक्ट, 7-8 नंबर कम लाने पे भी आपको जितनी पुरानी परसेंटाइल बनती थी वो बनने लग जाएगी। तो ये तो रहा बच्चों कैसे हर एक सब्जेक्ट पे आपका इंपैक्ट पड़ने वाला है। अब दूसरा, चार कैटेगरी के बच्चे होते हैं, देखो ध्यान से, उन चारों कैटेगरी के बच्चों पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा। एक बच्चा ऐसा होता है जिसको नॉलेज पूरा होता है कि सर नॉलेज पूरा है, स्पीड भी पूरी है, इस सेक्शन ऑफ बच्चे के लिए कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा, नो इंपैक्ट, ठीक है। ये तो वो होते हैं जो टॉपर्स होते हैं, हम वही समझ रहे होते हैं कि सर सब कुछ आता है, स्पीड भी बहुत तेज है, तो ये टॉपर्स जो बच्चे होंगे उनके ऊपर कोई इंपैक्ट पड़ने वाला नहीं है। तो दूसरे कैटेगरी के बच्चे होते हैं जिनको जो है नॉलेज लेवल वीक होता है एंड स्पीड भी जो है नहीं होती है, ठीक है, स्ट्रगल कर रहे होते हैं, मन में बिल्कुल इच्छा होती है कि सर जेई की प्रिपरेशन करनी है, पर अभी कुछ अचीव ही नहीं कर पा रहे हैं, कंफ्यूज हो रहे हैं सारे के सारे, डायरेक्शन नहीं है। ऐसे केसेस में इनके ऊपर भी बहुत ज्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। इंपैक्ट किस पे पड़ने वाला है? इंपैक्ट इस बच्चे पे पड़ने वाला है जिसके पास जो है नॉलेज की थोड़ी कमी थी, बट बच्चा अच्छा था, बच्चे ने बहुत एफर्ट करके पिछले दो साल में पढ़ाई करी थी, बट सर मेरा जो है सर वेव ऑप्टिक्स वीक रह गया था, मेरा जो सर है सर क्लास इलेवेंथ का जो है वेव्स एंड ऑसिलेशंस वाला पार्ट वीक रह गया था, अगर उससे क्वेश्चन आ गया तो आपको देखो नॉलेज में थोड़ी सी गड़बड़ है, स्पीड बढ़िया है, तो अब आपका पेपर तो कंप्लीट हो जाएगा पर आप ये क्वेश्चंस कर नहीं पाएंगे। तो ऐसे बच्चे के ऊपर बहुत ज्यादा इंपैक्ट पड़ने वाला है। यहां पर जो है अच्छा खासा इंपैक्ट देखने को मिलेगा, यहां पर भी जो है नो इंपैक्ट है। तो बच्चों इससे एक कंक्लूजन ये निकल के आता है कि आपको टॉपिक्स नहीं छोड़ने हैं। पहले हम सोचते थे कि चलो ठीक है छोड़ देते हैं, इसमें अगर इंटीजर में कुछ आ गया तो हम लोग मैनेज कर लेंगे। So that is our preliminary conclusion of this thing कि हमने ये एनालिसिस यहां पर किया है बच्चों आप लोग के लिए। एंड जाने से पहले मैं एक और इंपॉर्टेंट बात बता दूं that meniit के अंदर भी जो है हम बच्चों के सपोर्ट के लिए जो टैलेंट होता है उसको रिवॉर्ड करने के लिए MTSE MENIT talent search examination करा रहे हैं। मैं आपको इसकी डेट्स बता देता हूं, ठीक है। तो अगर आप फ्यूचर जेई या NEET एस्पिरेंट हैं या फिर अपना फाउंडेशन भी जो है बहुत स्ट्रांगली बिल्ड करना चाहते हैं तो डेट्स आप देख लीजिए। अक्टूबर जो है यहां पर एक तो जो डेट है मैं आपको एग्जैक्टली बता दूं ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ अक्टूबर है, सैटरडे को जो है आपका MTSE MENIT talent search examination होने वाला है अक्टूबर के अंदर। Then in the month of November, वो भी मैं आपको डेट बता देता हूं, तो आप देख सकते हैं कि नवंबर मंथ जो है आपके सामने है। नवंबर में टेंथ ऑफ नवंबर बच्चों संडे को जो है यहाँ पर meniit टैलेंट सर्च एग्जामिनेशन आप लोग के लिए होने वाला है। ज्यादा डिटेल्स जानने के लिए आप फटाफट से क्या कर सकते हैं, meniit की वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं and you can go through the complete details and our helpline number is also there, you can contact in case of any confusion. I hope आपको सारी क्लैरिटी मिल गई होगी and all the best for JEE Main examination. ऐसे ही और इंपॉर्टेंट अपडेट्स के लिए हम हमारा जो meniit का चैनल है यूट्यूब चैनल, इसके ऊपर छोटे-छोटे वीडियोस आप लोग के लिए लेके आते रहेंगे एंड सारा जो JEE Main का जो प्रोसेस रहेगा उसे डिटेल में आपको बताते रहेंगे। ऑल द बेस्ट बच्चों।